वेल्कम बैक टू यूर चैनल ब्लूमिंग गार्डन फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ अपने सदावाहर के प्लांट्स का एक ओवर्वियू दूँगी कि मेरे पास सदावाहर के कितने प्लांट्स हैं और किस तरह से ये ब्लूमिंग कर रहे हैं इसका ब्लूमिंग सीजन तो आज से पूरे साल भर ये ब्लूमिंग करता है बट समर में यह बहुत जादा भूम करता है आप देarea मंगे बलकूल बूशी है और बहुत ही इक … यह भी और प्लांट्स है यह इह सदावार के मौफ केतिक। ये भी एक hybrid plant ही है, ये white plant है, white winka है, जिसे सदावार बोलते हैं, ये जो है, ये भी hybrid plant है, ये सभी plants जो हैं, बहुत easily grow कर जाते हैं, और beet से भी लग जाते हैं, और cutting से भी लग जाते हैं, मेरे पास ये जो हैं, अभी बहुत जादा systematic में नहीं रखे हैं, बट सारे ही plants जो हैं, बहुत अच्छे से, बिल्कुल low maintenance plant है, और सबसे अच्छी चीज जो होती हैं इन plants की, ये पूरे साल भर flowering करते हैं, ये देखे कितने सुन्दा तरीके से, और जो flowers आते हैं, इतने प्यारे लगते हैं, बहुत ही खुबसूरत plants हैं, flowers आते हैं इसमें, देखे ये वाला जो है ये भी मिरा hybrid plant है, पिंक से थोड़ा सा राग shade में हैं, ये जो है, आप ये देखेंगे, यहाँ पर ये वाला जो है, ये देखे ब्रीड है, बिल्कुल देखे में जो होते हैं, दो तरह के plant आते हैं, एक ये move color में आता है, एक white color में आता है, जिसमें कोई shade नहीं होता है, ये वाला जो है, ये देखे है, बाकी मेरे पास और जो है, वो सभी hybrid हैं, अब ये आगे देखे, ये वाला है, देखे, ये देखे, ये देखे है, ये पूरा white petals में है, ये देखे, सारे ही plant जो हैं, अच्छे से growth कर रहा हैं, बहुत systematic way में नहीं लगाए हैं, अभी इनको organize करना पाकी है, पर ये मेरे जो है, backward garden में हैं, ये सारे ही plant, ये देखे, ये वाला भी देखे है, बहुत अच्छे से bloom कर रहा है, इनको आप ज़रूर लगाए अपने घर में, क्योंकि एक दम बिल्कुल low maintenance plant है, और इनका flowering जो है, पूरे साल भर रहता है, इसलिए जो है, ये plant जो ये वाला भी जो है, ये भी hybrid है, पिंक में ही है, ये maximum plant जो है, अपने आप ही जो है, इतने ज़्यादा अपने आप ही हो गए है, बीच से ही हो गए है, अभी मैंने इनको systematic और organized way में नहीं लगाया है, पर ये plants अभी जैसे भी लगे हैं, बहुत ही खुबसूरत लगे हैं, अ सब के सब एक साथ एक तरफ लगा के इसको corner में establish करके बिल्कूल अच्छे से set करना, ये वाला जो है, ये देखे दो जो है, नीचे pink वाला है, ये भी hybrid है, ये देशी plant है, देखे, pink का plant जो होता है, सदा वाहर का plant एक बहुत ही common plant है, बहुत से लोगों के घरों में मिलता है, और एकदम easy growing plant है, आप इसे घर पर ज़रूर लगाईए friends, ये मेरा favorite one है, इसकी जो bushes है, एकदम बहुती बुशी plant है, ये वाला जो है, इस तरही पूरा time जो बहुत सुब्य उठोआ, बहुत अपने garden में इस तरह के plant flowering करते वे देखें कि इतने अच्छे गुबसूरा तरी को मेरा सदा भार का collection अच्छा लगा हो, तो please share and like the video and subscribe the channel, thanks for watching it, bye bye